बुड़मल ज्वेलर्स पालंपूर भरोसा उम्र भरका एक पत्नी के दिल पर क्या बीत रही होगी जिसके पती का शब पिछले ग्यारा दिनों से बीदेश में फंसा हुआ हो अपने पती का आखरी बार चहरा देखने के लिए एक अभागी पत्नी मदद की गुहार लगा रही परिबार का भरन पोशन करने बाला एक मात्र सहारा उनके उपर से चिन चुका और अब बस परिबार जिसमें दो छोटे बच्चे भी शामिल हैं तक टकी लगा कर अन्तीम बार अपने पती और पिता का चहरा देखना चाहते हैं मामला ही माच्वल परदेश के मंडी जिला के उपर मंडल सुन्दर नगर का जहां से मात्र दो वर्ष पहले साओधी अरब के जुबैल में काम कर अपने परिबार की सुनहरे भविश्य का सपना अपने दिल में संजोए 49 वर्ष ये विरेंदर निकले थे लेकिन भाग्यों को कुछ और ही मंजूर था 6 सितंबर को विरेंदर के साथ बात होने के बाद 7 सितंबर सुबा तबियत अधिक बिगडने के कारण अस्पताल पहुँचने से पहले ही उनकी हिरिदे गती रुक जाने से मोत हो गई विरेंदर जुबैल में लेवर का कारे करते थे और परिबार का एक मात्र सहारा थे परिबार की गरीबी का आलम ये है कि शब को सुंदरनगर तक लाने के लिए भी साधन की उपलबदता नहीं है मेरा नाम डिमपल है और मेरे पती का नाम ब्रिंदर कुमार था और वो विदेश में लेवर की नोकरी करते थे और उनकी हाड़ अट्रैक से देथ हो गिया और दस बारा बारा दिन हो गया है और वहां से कोई पता नहीं सब रहा है और फरशासन से मांग है कि कुछ कदम उठ आज हमें डिमपल जी के द्वारा एक अप्लिकेशन प्रापत हुई है जिसमें उन्होंने बताया कि उनकी हस्वेंट की साओधी अरब में डेथ हुई है बरिंदर कुमार जी तो हम मैंने अभी उनसे इस पूरी डिटेल ली है कि कि इस कंपणी में कारे रहते और ये भी उन अच्छी नहीं है तो डेड़ बॉड़ी एतियादी का कोई इंतजाम का कुछ उन्होंने अग्रह किया है तो मैं इस मेटर में कंपनी से बात करने की कोशिश करूँगा और ये कोशिश करूँगा कि यहां तक डेड़ बॉड़ी जो है वो प्रॉपरली समान के साथ और हम उ सुकेट बैपारमंडल सुन्दर नगर संयोजक आपके सामने सुरेश कोशल जैसे की करीब 15 दिनों से हमारे सुन्दर नगर के रहने वाले बिरेंदर जी जिनकी हिर्देगती रुकने से सौधियरम में मृत्ति हो गे थी तो आज 15 दिन के करीब जो है उसकी डेड़ बोड़ बहां पे पड़े हुई है हमारी सरकार से मांग है जैराम सरकार से हमारी मांग है जल्दी से जल्दी इस गरीब परिवार के लिए कुछ सोचा जाए